सारी दुनिया है लॉकडाउन में, कोरोना है सबका रोना। डरने वाली बात नहीं है, सावधानी हमको रखनी है। एक मीटर की दूरी से ही बात है हम सबको करनी है। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। पढ़ना लिखना है सबको, आगे बढ़ना है सबको।
नमस्कार, मेरा नाम के के त्रिपाठी है। मैं लखनऊ के boys Anglo Bengali inter college में प्रवक्ता हूँ। बच्चों, आज मैं आप लोगों को कक्षा 12 में विषय भौतिक विज्ञान के अध्याय 9 पर चर्चा करूँगा, जिसका नाम है किरण प्रकाशिकी रे ऑप्टिक्स। तो आइए कुछ बिंदुओं पर जिन पर हमें चर्चा करनी है उनको देख लेते हैं। कुछ पूर्व ज्ञान का अवलोकन करूँगा और उसके बाद मैं आपसे गोलीय दर्पणों द्वारा प्रकाश का परावर्तन पर बात करूँगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या में संबंध भी बताऊँगा और साथ ही गोलीय दर्पण का समीकरण तथा आवर्धन के सूत्र का निगमन करूँगा, संबंधित प्रश्न भी करूँगा। तो सबसे पहले बच्चों मैं आपको बताना चाहूँगा, आपने प्रकाश के संबंध में यह जाना है कि प्रकाश वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का ही एक भाग है, दृश्य भाग, जिसका तरंग दैर्ध्य 400 नैनोमीटर से 750 नैनोमीटर के लगभग होता है। बच्चों, अपने सामान्य अनुभव पर हम ये कह सकते हैं कि प्रकाश की चाल तीव्र होती है। पर्याप्त मान इसका three into ten raise to the power eight metre प्रति सेकंड होता है, बहुत तीव्र है। दूसरी बात कह सकते हैं कि प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है। लेकिन जब हम पिछले अध्याय पर ध्यान देते हैं, अध्याय 8 में हमने देखा था कि प्रकाश वैद्युत चुंबकीय तरंगों को कहते हैं, उसी का दृश्य भाग है, जैसा अभी बात हमारी आपकी हुई यहाँ पर। तो एक यहाँ पर अपनी यह बात कि प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है, में थोड़ा सा शंका उत्पन्न होती है। तो देखिए, इसका कारण ये होता है कि प्रकाश की तरंग दैर्ध्य बहुत कम होती है तुलना में हमारे चारों तरफ की वस्तुएं हैं।
और वस्तुओं का आकार सेंटीमीटर्स की कोट या उससे ऊपर होता है, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य इससे बहुत कम होती है, अर्थात एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक प्रकाश को गमन को हम लोग सरल रेखीय मान सकते हैं। तो बच्चों, इसमें हम आगे बात करना चाहते हैं आपसे गोलीय दर्पण के विषय में। गोलीय दर्पण के विषय में आप लोगों को जो बातें पहले से पता हैं उन पर कुछ चर्चा कर लेते हैं। देखिए, किसी खोखले गोले का एक पार्ट, एक हिस्सा लीजिए और उसके एक भाग में कलई कर दीजिए। तो देखिए, जरा सा पॉलिश कर दीजिए तो आपको यहाँ पर दो तरह से ऐसा कर सकते थे, एक तो उभरे हुए भाग में कलई कर सकते थे या फिर अंदर के भाग में कलई कर सकते थे। अब ध्यान दीजिए, यह अवतल दर्पण कहलाएगा। बाहरी भाग में आपने पॉलिश किया, अंदरूनी भाग आपके सामने है। और ज्यामिति के हिसाब से दर्पण का जो मध्य बिंदु है इसे हम क्या कहते हैं? ध्रुव कहते हैं। बच्चों, क्या कहते हैं इसे? ध्रुव कहते हैं। ध्रुव देख सकते हैं, दर्पण का मध्य बिंदु यहाँ पर दिखलाया गया आपको। चलिए देखते हैं, दर्पण जिस गोले का एक हिस्सा है उस गोले के केंद्र को क्या कहते हैं? वक्रता केंद्र कहते हैं। उस गोले के केंद्र को जिससे कि ये हिस्सा लिया गया है, इस केस में ये यहाँ पर है। और इस दर्पण की त्रिज्या अर्थात सी एम ले लीजिए या सी पी ले लीजिए, ये कहलाती है वक्रता त्रिज्या। यहाँ इस केस में भी देख सकते हैं, दाहिनी तरफ है वक्रता त्रिज्या, वक्रता केंद्र दाहिनी तरफ उत्तल दर्पण के केस में, परंतु अवतल दर्पण के केस में वक्रता केंद्र बाईं तरफ आपको प्राप्त हो रहा है। परावर्तक तल आपके समक्ष यहाँ पर अंदर की ओर को ये जो दिखलाया गया अवतल में, और उत्तल में बाहर की ओर को ये उठे हुए भाग को परावर्तक तल कह रहे हैं। अब बच्चों, इसमें एक चीज और देखिए, वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? दर्पण की मुख्य अक्ष। वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली के रेखा मुख्य अक्ष कहलाती है। तो बच्चों, यहाँ पर मैं एक बात आपको और बताना चाहूँगा कि जो हमने समतल दर्पण के दो नियम सीखे थे वो यहाँ पर सभी गोलीय पृष्ठों के लिए काम करते हैं। गोलीय पृष्ठों में हम यहाँ पर सिर्फ अवतल या उत्तल दर्पण की बात कर रहे हैं। तो हम आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि समतल दर्पण के जो दो नियम थे, पहला आप याद कीजिए, देखिए यहाँ पर क्या था, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब, ये जो परावर्तक तल है इसके इस बिंदु पर मिलते हैं और एक ही समतल में होते हैं। एक ही समतल से मतलब है कि इन तीनों किरणों को आप देखिए तो किरणें कोई भी बाहर नहीं होंगी कि उस समतल से इनके नीचे पर जो एक आप एज्यूम कर लें समतल भाग, कोई पृष्ठ समतल ऐसा एज्यूम कर लें, तीनों किरणें उस पर सब छू रही होंगी, पूरी तरह से चिपकी हुई होंगी। तो एक ही तल में इसको कहते हैं। दूसरी बात, अभिलंब से देखिए और आपतित किरण के बीच का कोण आई और इसी अभिलंब से परावर्तित किरण के बीच का कोण आर, ये बराबर हुआ करते थे। बच्चों, ये बात हम यहाँ पर गोलीय दर्पण में भी लेंगे। गोलीय दर्पण में किसी भी जगह पर जहाँ पर किरण आकर के पड़ेगी, यहाँ पर इसे हम समतल दर्पण की तरह से ले सकते हैं। अर्थात यहाँ पर स्पर्श रेखा खींच लें और ये यहाँ पर समतल दर्पण की भांति कार्य करेगी, जिसका अभिलंब क्या होगा, ये सी से इस बिंदु को मिला देंगे तो ये क्या बन जाएगा, इसका अभिलंब हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि त्रिज्या स्पर्श रेखा पर 90 अंश का कोण बनाती, तो ये अभिलंब की तरह से लिया जाएगा। क्या यहाँ पर से वक्रता केंद्र और जिस बिंदु पर ये किरण आपतित हो रही है इसको, उसके बाद में परावर्तित किरण जो भी होगी निकल जाएगी इस तरह से। तो बच्चों, इन बातों को ध्यान में रखते हुए आगे हम बात करते हैं गोलीय दर्पण के फोकस की। देखिए, फोकस बिंदु अवतल दर्पण में और उत्तल दर्पण में दोनों में जरा सा ध्यान रखिए। मुख्य अक्ष, जैसा अभी हमने आपको बताया था कि समांतर आने वाली किरणें, ये मुख्य अक्ष है बच्चों, देख सकते हैं, इसके समांतर आने वाली किरणें परावर्तन के पश्चात यहाँ पर से परावर्तित हो रही हैं, एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं, मिल रही हैं, एक बिंदु पर मिल रही हैं। यहाँ पर देखिए, अवतल दर्पण के केस में मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें एक बिंदु पर मिलती हैं। इसी बिंदु को हम अवतल दर्पण का फोकस कहते हैं, परंतु उत्तल दर्पण में मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें यहाँ पर से बच्चों परावर्तन हो जाएगा तो ये उसी तरफ में मुड़ जाएंगी और फैल जाएंगी। फैलने का मतलब है कि ये आगे तो मिलनी नहीं है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि पीछे किसी बिंदु से चलकर आ रही हैं।
या उस बिंदु से फैलती हुई प्रतीत हो रही हैं। अर्थात मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें परावर्तन के पश्चात या तो एक बिंदु पर मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत होती हैं। अवतल दर्पण के केस में मिलती हैं और उत्तल दर्पण के केस में मिलती हुई प्रतीत होती हैं। और बच्चों हम आपको बताएँ, यही फोकस बिंदु है हमारा, और फोकस बिंदु से ध्रुव के बीच की जो दूरी है, ध्रुव से फोकस के बीच की दूरी, ये दूरी हमारी कहलाती है फोकस दूरी। मैंने पी एफ क्या है यहाँ पर? फोकस दूरी है, दर्पण की फोकस दूरी। तो बच्चों आगे चलते हैं, देखिए कार्तीय चिन्ह परिपाटी, इसको समझना अति आवश्यक है क्योंकि सवाल करते समय, डेरिवेशन करते समय आपको मुश्किलें पैदा हो सकती हैं अगर इस बातों को ध्यान में नहीं रखेंगे। तो आपतित किरण दर्पण पर जिधर से आ रही आपतित किरण, ये धनात्मक दिशा, ये क्या है? धनात्मक दिशा है। और ये जो आपतित प्रकाश के विपरीत दिशा में परावर्तित किरण है, तो यहाँ से जब हम दूरियाँ नापेंगे, ध्रुव से इस तरफ की दूरियाँ नापेंगे, वो ऋणात्मक होंगी। अर्थात ध्रुव से बाईं ओर चलेंगे तो ऋणात्मक, दाईं ओर चलेंगे तो धनात्मक। तो ध्यान रखिएगा, ध्रुव P से बाईं ओर को बढ़ेंगे तो दूरियाँ कैसी होंगी? ऋणात्मक होंगी, या ये कहें कि आपतित किरण के विपरीत दिशा में ऋणात्मक दूरियाँ ली जाएँगी। इसी प्रकार एक्स अक्ष से ऊपर की ओर की ऊंचाइयाँ हम हमेशा धनात्मक लेंगे और नीचे की ओर की दूरियाँ हमेशा ऊंचाइयाँ नीचे की ओर की ऋणात्मक होंगी बच्चों। तो इन बातों को ध्यान में रखिएगा। वस्तु ऊपर की ओर धनात्मक, प्रतिबिंब यदि नीचे है तो ऋणात्मक लिया जाएगा। तो इन चिन्ह पर परिपाटी को ध्यान में रखेंगे कार्तीय तल को, आप देखेंगे इसका हम लोग प्रयोग भी करेंगे अपने। तो देखिए यहाँ पर बच्चों, अब हमको बताना है गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। इस बात को हमें यहाँ पर सिद्ध करना है। आप देख सकते हैं फोकस दूरी यहाँ पर चित्र में F है और वक्रता केंद्र ये सी है तो वक्रता त्रिज्या कितना आर है। बच्चों यहाँ पर देखिए ये किरण आपतित हुई है एम पर, और मैंने बताया था अभी वक्रता केंद्र से इस बिंदु को मिलाएंगे तो ये अभिलंब की तरह से हो जाएगा, और परावर्तित किरण अर्थात जितना आपतन कोण है उतना ही परावर्तन कोण, ये यहाँ पर बिल्कुल दर्पण की तरह से, समतल दर्पण की तरह से बिहेव कर रहा है। तो चलिए देखते हैं, एक बात और आपको बताएं, उपाक्षी किरणों के लिए एम जो यहाँ पर एमपी है इसे हम लंबवत ले सकते हैं, पास की किरणें हैं, अर्थात जितना पास होंगे उतना ही ये इसके लंबवत पड़ती जाएंगी। मैं फिर से कह रहा हूं, एमपी आपको यहाँ पर चित्र में घूमा हुआ दिखलाई दे रहा है, परंतु ये पैरेक्सियल रेज हैं, अर्थात ये एम से पी को आप देखिए तो इस पे लंबवत ले सकते हैं। हमने यहाँ पर लंब डाल के आपको यहाँ पर दिखला दिया है। जो डी बिंदु है वो लंब गिरा है, लेकिन यहाँ पर उपाक्षीय किरणों के लिए अर्थात एम पी के बहुत नज़दीक है तो ये एम पी लंबवत लिया जा सकता था। तो चलिए बच्चों देखते हैं सबसे पहले त्रिभुज सी एम पी में या एम पी सी में tan theta is equal to क्या होगा, लंब बटे आधार, कितना M D upon C D, M D upon C D. बच्चों ध्यान दीजिए, ये आपतित किरण हमारी कितना कोण बना रही थी, थीटा, परावर्तन कोण भी थीटा, लेकिन ये एकांतर कोण से जितना ये थीटा समांतर किरणें हैं तो यहाँ पर एकांतर कोण से ये भी थीटा होगा। और आपको ये भी बताऊं, त्रिभुज सी एम एफ में देखिए ये बहिष्कोण है, तो त्रिभुज का यहाँ पर बहिष्कोण क्या होता है, सुदूर अंतःकोणों के योग के बराबर होता है, अर्थात ये थीटा थीटा है तो ये कितना हो जाएगा, टू थीटा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, थीटा तो ये एकांतर कोण से थीटा। अब इस त्रिभुज में tan theta is equal to आपने कितना लिया, M D upon C D. चूंकि बच्चों जानते हैं tan zero degree का मान कितना होता है, ज़ीरो, अर्थात tan theta को हम थीटा ले सकते हैं। यदि थीटा बहुत कम, जैसा मैंने बताया एम पी के काफ़ी नज़दीक है तो ये कोण बहुत छोटा होगा, तो इसे हम लिख सकते हैं theta is equal to M D upon C D. चलिए दूसरे त्रिभुज में देखते हैं। त्रिभुज हमारे पास है M D F, M D F त्रिभुज देखते हैं। इसमें देखिए tan Two theta is equal to कितना है, M D upon F D है। क्या है देखिए, F D, M D upon F D tan theta. इसे भी हम टू थीटा लिख सकते हैं M D upon F D, क्योंकि थीटा बहुत छोटा है। अब देखिए पहले समीकरण से थीटा का मान यहाँ पर आप रख देंगे तो आपको प्राप्त हो जाएगा बच्चों two M D upon C D. ये मैंने थीटा का मान यहाँ पर रख दिया M D upon C D, और इधर आपको M D upon F D. अर्थात मैंने क्या किया, समीकरण एक से थीटा का मान दो में प्रतिस्थापित कर दिया। एम डी से एम डी कैंसिल हो गए। अब देखिए आपके पास कितना बचता है, टू अपॉन सी डी कितना है बच्चों, सी डी को आप देखिए आर है, सी डी कितना है, आर है, दूरी है, आप इसे ले सकते हैं, चिन्ह के साथ भी ले सकते थे। और इस तरफ देखिए हमारे पास एफ डी, ये दूरी कितनी है, माइनस एफ ले लीजिए और इसे भी माइनस ले लीजिए। मैंने कहा आपसे ये दूरियां यहाँ से पी से ली जाएंगी, तो डी एफ और डी सी इसे कह सकते थे, कितना हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल कर दीजिए, अर्थात आपको मिल रहा है यहाँ पर F is equal to R upon two. अर्थात फोकस दूरी, फोकस दूरी बराबर वक्रता त्रिज्या upon two, F is equal to R upon दो। अर्थात वक्रता त्रिज्या यदि 20 सेंटीमीटर है तो फोकस दूरी आधी हो जाएगी। तो बच्चों यहाँ पर अब हम आपको गोलीय दर्पण का समीकरण सिद्ध करना बताएंगे। अर्थात वस्तु की दूरी, ये वस्तु ए बी है, वस्तु की दूरी यू, प्रतिबिंब की दूरी v तथा फोकस दूरी एफ में संबंध बताएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम दो त्रिभुज ले रहे हैं। सबसे पहले A dash B dash F तथा M P F. M P को हमने बताया था ये लंबवत लिया जा सकता है उपाक्षी किरणों के लिए। तो सबसे पहले इन दोनों त्रिभुजों में देखिए, समरूप त्रिभुजों में क्या लिखेंगे आप, ए डैश बी समरूप त्रिभुज हैं तो इनकी भुजाओं में अनुपात बराबर होगा। अर्थात क्या है, A dash B dash upon M P, ठीक है, और दूसरा देखिए B dash F, B dash F upon कितना? पी एफ, भुजाओं में निष्पत्ति इसका इसके साथ में और इसका इसके साथ में। अब देखिए एम पी को आप लिख सकते हैं ए बी, क्योंकि ये आयत लिया जा सकता है, समांतर किरणें हैं और ये भी 90 ये भी 90 है, तो सम्मुख भुजाओं से तो A dash B dash upon A B और यहाँ पर B dash F upon P F, इसको एक नंबर बनाइए। दूसरी बात देखिए, हम दो समकोण त्रिभुज पुनः ले रहे हैं बच्चों, कितना ये त्रिभुज, इसको आप देखिए और इस त्रिभुज को देखिए, यहाँ पर इसको देखिए, ये 90 ये 90 और ये आपतित किरण यहाँ पर जितना कोण बना रही होगी उतना ही कोण यहाँ पर देखिए परावर्तित किरण बना रही है। अर्थात यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितना आपतित कोण आपतन कोण होगा उतना ही परावर्तन कोण, ये थीटा तो ये भी थीटा, अर्थात ये दोनों त्रिभुज समरूप है। तो पुनः त्रिभुज A dash B dash P समरूप हैं, देखिए समरूप त्रिभुज है ए बी पी। तो समरूप त्रिभुजों के लिए पुनः ए डैश बी डैश देखिए, A dash B dash upon A B बराबर होगा B dash P upon B P. दोनों समीकरणों में देखिए बाएं पक्ष बराबर हैं, अर्थात तुलना करने पर एक व दो की तुलना करने पर तुलना कर दीजिए तो आपको यहाँ पर मिल गया क्या, देखिए B dash F upon P F बराबर है B dash P upon B P. देखिए बच्चों सभी दूरियां P से ली गई हैं, तो यहाँ पर भी B डैश एफ को आप लिख सकते हैं P B dash minus P F, या इसे लिख सकते हैं B dash P minus B dash P minus F P लिख सकते हैं upon P F, B dash P upon अब इनको चिन्ह परिपाटी को ध्यान में रखते हुए इनके मान रख दीजिए। देखिए बी डैश प्रतिबिंब की दूरी है कितना, माइनस we. यहाँ पर एफ पी जो देख रहे हैं फोकस दूरी है, माइनस एफ रखेंगे जिससे ये प्लस एफ बन जाएगा। फिर से यहाँ पर नीचे एफ पी रख रहे हैं, अर्थात कितना, माइनस एफ, और यहाँ पर देखिए प्रतिबिंब की दूरी माइनस we है, चित्र में स्पष्ट है, और अपॉन माइनस you. Minus यहाँ पर चिन्ह हटाने पर देखिए we upon you, और यहाँ पर भी माइनस कॉमन ले लें तो v minus F upon F. तिरछा गुणा कर दीजिए तो आपको मिल गया v u minus F u बराबर वी एफ। दोनों ओर यू वी एफ से भाग कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा one upon F minus one upon V बराबर वन अपॉन you, और वी को वन अपॉन we को उस तरफ में पक्षांतर कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा वन अपॉन एफ। देखिए one upon F is equal to one upon V plus one upon U, अर्थात ये आपको समीकरण सूत्र प्राप्त हो गया। अब देखिए बच्चों, यहीं पर हम आपको इस दर्पण का, गोलीय दर्पण का आवर्धन के लिए भी सूत्र बताने जा रहे हैं। तो आवर्धन देखिए इसका क्या होता है, प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई में अनुपात होता है। तो यहाँ पर प्रतिबिंब की ऊंचाई एच डैश है और वस्तु की ऊंचाई एच है, तो इसमें यह अनुपात क्या कहलाता है, आवर्धन दर्पण का कहलाता है। तो बच्चों पुनः एक बार हम इन्हीं दो त्रिभुजों को लेंगे। यहाँ पर देखिए A dash B dash P, A dash B dash P, और ये वाला, ये तो कोण मैंने बताया था बराबर होंगे, और यहाँ पर ये 90 90, तो ये त्रिभुज समरूप है, अतः समरूप त्रिभुजों में पुनः ए डैश बी डैश इसका लिया अपॉन ए बी और बराबर है B dash P upon B P. अब देखिए चिन्ह परिपाटी को ध्यान में रखेंगे, ऊंचाई वस्तु की नीचे की ओर को है माइनस एच डैश अपॉन प्रतिबिंब की ऊंचाई नीचे की ओर को है बच्चों माइनस एच डैश अपॉन वस्तु की ऊंचाई एच बराबर यहाँ पर है बी डैश पी आप देख रहे हैं माइनस we और बी पी माइनस you है। चिन्ह यहाँ पर माइनस हटा देने पर आपको प्राप्त होता है एच डैश अपॉन एच बराबर माइनस we upon you. यही दर्पण के आवर्धन के लिए सूत्र है बच्चों। तो एच डैश अपॉन एच अर्थात प्रतिबिंब की प्रतिबिंब की ऊंचाई अपॉन वस्तु की ऊंचाई बराबर है प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी।
तो बच्चों आगे हम चलते हैं, ज़रा सा देखिए, एक हमारे पास प्रश्न है, इसी सूत्र पर आधारित है। प्रश्न में दिया हुआ पाँच सेंटीमीटर ऊंचाई की वस्तु अवतल दर्पण जिसकी त्रिज्या, तो त्रिज्या इतनी है तो एफ कितना हो गया बच्चों, आर अपॉन टू से देखिए तीस अपॉन दो बराबर कितना, पंद्रह सेंटीमीटर। बीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखिए अर्थात यू बराबर माइनस बीस और फोकस दूरी भी इसकी माइनस में होगी। ठीक है, तो देखिए बच्चों यहाँ पर हमें निकालना है v। तो हम क्या करें, वही सूत्र अपना लगा रहे हैं, one upon v plus one upon u बराबर वन अपॉन एफ से। तो वन अपॉन we बराबर, देखिए u को उस तरफ पक्षांतर कर लिया, माइनस वन अपॉन you. अब देखिए one upon v is equal to one upon f का मान रख दिया कितना, माइनस पंद्रह सेंटीमीटर है, और यहाँ पर देखिए u को रख दिया कितना, माइनस बीस में। तो कुल मिलाकर के हमारे पास प्राप्त हो गया minus one upon fifteen plus one upon twenty, और लघुत्तम यहाँ पर ले लिया तो प्राप्त हो रहा है पंद्रह और बीस दोनों को लिख लीजिए बच्चों। तो ये यहाँ पर देखिए बीस और प्लस पंद्रह, आपको यहाँ पर माइनस पाँच अपॉन पंद्रह गुणा बीस प्राप्त हो जा रहा है। अर्थात देख सकते हैं पाँच से कैंसिल करके one upon v is equal to minus पाँच से पंद्रह वन अपॉन सिक्सटी, अर्थात v is equal to sixty centimetre. Negative sign बता रहा है कि प्रतिबिंब उसी ओर बनेगा। तो बच्चों यहाँ पर देखिए प्रतिबिंब 60 सेंटीमीटर ध्रुव से दूर बनेगा और उसकी प्रकृति और प्रकृति और साइज आपको बताना है। तो देखिए h डैश अपॉन एच बराबर माइनस we upon you लगा देते हैं, तो एच डैश अपॉन पाँच सेंटीमीटर ऊंचाई के वस्तु है, धनात्मक होगी ऊपर की ओर, minus minus sixty upon minus twenty. चिन्हों को यहाँ पर एक बार फिर से देखिए कैंसिल कर दीजिए, तो आपको यहाँ पर मिलता है माइनस का थ्री। तो h dash upon five is equal to minus three और h is equal to minus fifteen centimetre. स्पष्ट है कि प्रतिबिंब उल्टा बन रहा है, माइनस में है और तीन गुना साइज का बन रहा है। स्थित वस्तु की देखिए जो थी माइनस बीस, उसके जो प्रतिबिंब बन रहा है वो माइनस साठ, अर्थात उसी ओर बन रहा है साठ सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु के आकार से तीन गुना बड़ा। तो बच्चों अब हम आपको इसी पर आधारित कुछ प्रश्न दे रहे हैं, इन प्रश्नों को लगाइएगा तो आपको बिल्कुल पूरी बात समझ में आ जाएगी। और प्रश्न भी बहुत आसान है, देखिएगा, अन्यथा इस पर विचार कीजिएगा अच्छे से। आगे बच्चों हम चलते हैं, आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे इस वीडियो को आप फिर से देख सकते हैं। ये वीडियो आपके अध्याय के संबंध में पाठ्य सामग्री तथा अभ्यास कार्य मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा विकसित दीक्षा मोबाइल एप्लीकेशन पर उपलब्ध है। Diksha mobile application Google Play Store पर से या आईओएस से डाउनलोड की जा सकती है। ऐप को डाउनलोड कर इस अध्याय से संबंधित प्रश्न, अन्य गतिविधियों का अभ्यास किया जा सकता है। किसी बिंदु पर शंका या स्पष्टता की आवश्यकता हो तो अपने शिक्षक से online e learning WhatsApp virtual classes से पूछ सकते हैं, समाधान कर सकते हैं। ये वीडियो बच्चों यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। उत्तर प्रदेश Madhyamik Shiksha Vibhag वेबसाइट पर देखिएगा, उपलब्ध है, जिसे चैनल सब्सक्राइब कर देखा जा सकता है। तो बच्चों, इसी के साथ अगली बार हम आप लोगों से मिलेंगे तो हम अपवर्तन की बातें करेंगे प्रकाश के। तब तक के लिए धन्यवाद।